फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट हम बनाने वाले हैं, जिसमें एक Ceiling fan बनाएंगे, यानी कि एक छत वाला पंखा हम बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स मैं एक छोटा सा बॉक्स यूज़ कर रहा हूँ इस तरह का। तो ये आपको कॉस्मेटिक्स के सामान के अंदर या फिर कहीं पर भी आपको इस तरह का वेस्टेज के अंदर से इजीली इस तरह का बॉक्स मिल जाएगा। तो इसका ऊपर का जो कवर आप देख रहे हैं ये यूज़ करेंगे और नीचे का कवर मैं यहाँ पे फेंक दूँगा। और मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एक मिनी मोटर जो कि सिक्स टू ट्वेल्व वोल्ट यानी कि छः से बारह वोल्ट तक इजीली चल जाती है। ये आपको C D ROM D V D ROM के अंदर से मिल जाएगी वेस्टेज में से इजीली, या फिर मार्केट में थर्टी टू फोर्टी रुपीज़ में मिल जाती है। और यहाँ पे मैं ले रहा हूँ एक मिनी प्लास्टिक गियर, तो ये भी आपको सी डी रोम या डी वी डी रोम के अंदर से इजीली मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो हमने कवर लिया था बॉक्स के ऊपर वाला, उसके बिल्कुल सेंटर के अंदर यहाँ पे मैं मार्किंग कर देता हूँ। और मार्किंग करने के बाद जो हमने प्लास्टिक का गियर लिया था उसको बिल्कुल यहाँ पे सेंटर के ऊपर रख दूंगा, यानी कि जहाँ पे हमने मार्क किया उसके ऊपर रख दूंगा। और इसके जो अराउंड मैं यहाँ पे इंस्टेंट ग्लू चिपका दूंगा चारों तरफ से ही। देख सकते हैं आप, यहाँ पे मैंने इंस्टेंट ग्लू से जो गियर था उसको चिपका लिया है। अब मोटर का जो आगे का हिस्सा होता है, यानी कि जो इसकी पुली होती है, उसको यहाँ पे मैं इस गियर के ऊपर लगा दूंगा, देख सकते हैं आप। तो हमने इस जगह को फिक्स कर दिया है यहाँ पे। तो उसके बाद यहाँ पे मैं शीट ले रहा हूँ पीवीसी की। तो पीवीसी पाइप को हीट करके यहाँ पे मैंने एक शीट बना ली थी पहले से ही। अब यहाँ पे डीसी मोटर के बिल्कुल सेंटर में कंपास रख के मैं साइज़ ले लेता हूँ और यहाँ पे इस शीट के ऊपर जो एक सर्कल है वो ड्रा कर लेंगे और इस सर्कल को फिर मैं कट कर लूँगा कैंची से या फिर किसी कटर की मदद से भी आप काट सकते हैं। तो इस तरह का जो सर्कल की शेप में टुकड़ा है वो काट लेंगे। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं आप, एक टुकड़ा हमने कट कर लिया है। और यहाँ पे जो अब मोटर है उसके साइज़ के मुताबिक यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में ही मैं मार्किंग कर देता हूँ और फिर जो सेंटर का टुकड़ा है वो भी हम काट लेंगे। देख सकते हैं आप, मार्किंग के बाद मैंने इस तरह से कट कर लिया है इसको। अब इसी पीवीसी के टुकड़े को यहाँ पे सेंटर के ऊपर लगा देंगे इस तरह से। तो आप देख सकते हैं कि जो इसकी चारों साइडें हैं वहाँ पे मैं इंस्टेंट ग्लू लगा दूंगा और इसे अच्छे से यहाँ पे चिपका लेंगे। देख सकते हैं आप, तो चारों तरफ से मैंने इंस्टेंट ग्लू से यहाँ पे इसको अच्छे से चिपका लिया है। और अब यहाँ पे जो हमने पीवीसी की शीट ली थी उस शीट के ऊपर हम यहाँ पे फ़ैन के जो पर होते हैं या पंख होते हैं वो बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं साढ़े सात इंच की लंबाई ले रहा हूँ फ़ैन के जो पर होता है उसकी, और यहाँ पे आगे से सवा एक इंच और पीछे से डेढ़ इंच की यहाँ पे मैं मार्किंग कर देता हूँ। और यहाँ पे फिर इस जगह को कंप्लीट मार्क करके इस तरह का एक पर मैं बना लूँगा और इसी तरह से फिर बाकी पर भी जो है वो बना लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ मार्किंग करके तीनों जो फ़ैन के पर होते हैं वो हमने इस तरह से कट कर लिए हैं। फ़ैन का जो पर है उसकी जो डेढ़ इंच चौड़ाई वाली साइड है वहाँ पे अंदर एक सेंटीमीटर इस तरह से मार्किंग कर देंगे और फिर तीनों परों की मार्किंग करके फिर कुछ इस तरह से हम कट कर लेंगे।
ठीक है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं तीनों परों को कट करके हमने कुछ इस तरह से शेप दे दी है। अब दोस्तों फ़ैन के जो पर हैं उसका आगे का हिस्सा आप देख रहे हैं, उसको हीट करके कुछ इस तरह से मैं टेढ़ा कर लूँगा। ये टेढ़ा मैं क्यों कर रहा हूँ, ताकि ये हवा को नीचे की तरफ फेंके। अब दोस्तों फ़ैन का ये हिस्सा जो हमने पहले से बनाया हुआ था, इसके ऊपर तीन बराबर फासले पे मैं मार्क कर दूंगा। और ये मार्क मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि इन मार्किंग वाली जगहों पे हम फ़ैन के जो पर होते हैं या पंख होते हैं उनको लगा सकें।
अपने हिसाब से यहाँ पे अंदाजे से मार्किंग कर सकते हैं। अब जो हमने पर लिए थे यहाँ पे इंस्टेंट ग्लू लगा के इन परों को हम उसी जगह पे चिपकाते जाएंगे जहाँ पे हमने मार्किंग की थी। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हम परों को लगाते जाएंगे। तीनों फ़ैन के जो पर हैं तो उन मार्किंग वाली जगहों पर मैं लगा दूँगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से हमने तीनों परों को लगा लिया है और हमारा फ़ैन कुछ इस शेप के अंदर आ चुका है। और अब दोस्तों मैं यहाँ पे वेस्टेज में से एक बॉल पेन ले रहा हूँ। तो कोई भी पेन या बॉल पेन आपको इस तरह से वेस्टेज में से इजीली मिल जाएगा घर में ही। इस फ़ैन को बनाने में ज़्यादातर जो मटेरियल हम यूज़ करेंगे फ्रेंड्स वो वेस्टेज में से ही होगा और फोर्टी टू फिफ्टी रुपीज़ के अंदर ये फ़ैन बन के तैयार हो जाएगा। अब पेन का वो हिस्सा जहाँ पे हमने मार्क किया था वो हिस्सा हम कट कर लेंगे दोनों साइड से ही। तो आप देख सकते हैं दोनों साइडों से मैंने मार्किंग वाली जो जगह थी वो कट कर ली है। उसके बाद हम डीसी मोटर के ऊपर वायरिंग कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी वायर फ़िलहाल आप कहीं भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो दोनों साइडें हैं वहाँ पे वायरिंग कर दूँगा। और दोनों साइडों पे वायरिंग करने के बाद यहाँ पे मैंने हीट श्रिंक ट्यूब ली है, इसको यहाँ पे ऊपर लगा देंगे जोड़ के ऊपर। तो दोस्तों अब जो हमने बॉल पेन ली थी उस बॉल पेन के ऊपर के हिस्से के ऊपर यहाँ पे एक होल कर देंगे Drill Machine से और इस होल से फिर हम डीसी मोटर की वायर को गुजारेंगे। तो ये Drill Machine मैंने आपको एक वीडियो में बना के दिखाई थी दोस्तों, काफ़ी पावरफुल Drill Machine है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो वहाँ से आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो अब इस हिस्से में आप देख सकते हैं यहाँ से मैंने वायर को गुजार लिया है और गुजारने के बाद जो नीचे का हिस्सा आप देख रहे हैं यहाँ पे हम इस हिस्से को पहले इंस्टेंट ग्लू से और फिर ग्लू गन से यहाँ पे चारों तरफ से चिपका लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक हमने अपना Ceiling fan बना लिया है। अब यहाँ पे मैं एक पीवीसी पाइप का टुकड़ा ले रहा हूँ। इस टुकड़े को सेंटर से कट कर लेंगे और कट करने के बाद कुछ इस तरह से रोल करेंगे और यहाँ पे मैं एक फ़ैन की कैप बना दूंगा और इस कैप को यहाँ पे मोटर के ऊपर लगा देंगे जो डीसी मोटर हमने फ़ैन में यूज़ की थी। और यहाँ पे इस तरह की दूसरी कैप बना के मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से लगा दूंगा, देख सकते हैं आप। और फिर इस जगह को इंस्टेंट ग्लू से मैं चिपका दूंगा। उसके बाद दोस्तों हमारा Ceiling fan कुछ इस शेप में बन जाएगा।
अब Drill Machine की मदद से इस डंडी के आर पार मैं एक होल कर दूंगा। आपने वायर्स का बहुत ख्याल रखना है, यहाँ पे वायर डैमेज नहीं होनी चाहिए, तो वायर्स को थोड़ा सा साइड पे कर देंगे और यहाँ पे इस डंडी के आर पार मैं एक होल कर रहा हूँ।
अब यहाँ पे मैं एक वायर का टुकड़ा ले रहा हूँ और इस वायर के टुकड़े को दोनों तरफ से कुछ इस तरह से हम मोड़ लेंगे और इसकी कुछ इस तरह से हम शेप दे देंगे। और शेप देने के बाद यहाँ पे जो हमने होल किए थे उसकी दोनों तरफ यहाँ पे इसको लगा दूंगा। तो आप देख सकते हैं इस वायर के टुकड़े से हमने फ़ैन का हुक बना दिया है।
तो दोस्तों यहाँ पे हमने हमारे Ceiling fan को लगा दिया है और लगाने के बाद सबसे पहले मैं इसको नौ वोल्ट के अडाप्टर पे चला के आपको दिखाऊंगा और उसके बाद फिर बारह वोल्ट के अडाप्टर पे भी आपको मैं चला के इसको चेक करवाऊंगा। तो सबसे पहले नौ वोल्ट पे मैंने इसका कनेक्शन कर दिया है। तारें आप उलट भी कर सकते हैं अगर आपका फ़ैन उलट में घूम रहा हो तो।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो फ़ैन है बिल्कुल ओरिजिनल Ceiling fan की तरह स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे। और आप देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता इसकी स्पीड जो है वो बढ़ रही है। और आप देख लें ये काफ़ी अच्छी स्पीड से घूमना शुरू हो चुका है।
और अब यहाँ पे फ्रेंड्स जो हमने अडाप्टर सप्लाई इसको दी थी उसको ऑफ़ कर देते हैं। और ऑफ़ करने के बाद आप देखेंगे कि Ceiling fan भी आहिस्ता आहिस्ता से बंद होना शुरू हो चुका है। और आहिस्ता आहिस्ता से बिल्कुल ये वैसे ही बंद हो रहा है जिस तरह से हमारा ओरिजिनल Ceiling fan बंद होता है दोस्तों, देख सकते हैं आप। इस Ceiling fan को दोस्तों आप 40 से 50 रुपए की कॉस्ट के अंदर इजीली बना सकते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादातर जो चीज़ें यूज़ हुई हैं वो वेस्टेज में से ही हुई हैं, आपने वीडियो में देखा है जैसे कि। अब इस फ़ैन को हम 12 वोल्ट की सप्लाई पे चेक करेंगे। तो यहाँ पे मैंने 12 वोल्ट का अडाप्टर लिया है जो कि वन एम्पेयर का है, और आपको मैं इसकी स्पीड चेक करवा देता हूँ। यहाँ पे मैंने इसको ऑन कर दिया और आप देख सकते हैं कि हमारा जो फ़ैन है वो चलना स्टार्ट हो गया है। और आप देख सकते हैं कि बिल्कुल वैसे ही ये स्पीड पकड़ रहा है और अब इस वक्त काफ़ी अच्छी स्पीड से हमारा जो फ़ैन है वो घूम रहा है। और आप देख सकते हैं 12 वोल्ट पे हमारा जो फ़ैन है काफ़ी अच्छी स्पीड में घूम रहा है। इस फ़ैन को आप 12 वोल्ट की किसी भी बैटरी पे भी चला सकते हैं डायरेक्टली, और एक से दो बंदे एक वक्त में इसकी हवा को ले सकते हैं।
I hope friends आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताना ये वीडियो आपको कैसी लगी है। और इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।